इस गेनबाज ने चारो और तहल का मचा दिया है फैंस भी इस पाकिस्तानी गेनबाज की तेज गती वाली गेन को देखकर हरान है सोचल मीडिया पर फैंस अब इनकी तुल्ला उम्रान मलिक और शोय बक्तर से कर रहे है पाकिस्तानी गुएट फैंस को लगता है कि उन्हें अगला शोय बक्तर मिल गया है दरसल इस अनुल्ला ने घातक गेनबाजी की जिसकी वज़ा से सामनी करम पाकिस्तान वर्सिज अफ़ानिसान गुदशता रात होने वाले तीसरे टी-20 मैस में पाकिस्तान ने अफ़ानिसान के वाइट वाश करने की उमीदों को तो खाक में मिला ही वही हमारे प्रोसि मुल्ग भारत के चंद ऐसे सहाफी जरूर हैं जो ये चाहते थे के पाकिस्तान बुरी तरह वाइट वाश हो उनकी भी उमीदों पर पानी फेरा है सबसे आहम बात्चे है कि पाकिस्तान के बैटर्स ने अच्छा परफॉर्म किया और साइम अयूब ने एक अच्छी और जिम्हदाराना बारी खेली इन तमाम नए चेहरों के बारे में जहां बहुत ज़्यादा तनकीद की जा रही थी वहीं इस जीत को एक ताज़ा हवा कजों का पाकिस्ताने क्रिकेट के लिए कहा जा रहा है और ना सिर्फ पाकिस्तान बलके भारत के सहाफी इन प्लेयर्स की परफॉर्मेंस को खुशाइन करार दे रहे हैं खासकर साइम उयूब एसान उल्ला और जमान खान की वो परफॉर्मेंस जो पाकिस्तान के बैंच स्ट्रेंट को काफी मजबूत कर सकती है पहले दो मैचिस के बाद जो पाकिस्तान पर प्रेशर था उससे किसी तोर पर भी ये नहीं लगता था की सूरत में मिल चुका है और उसकी एज़ भी बहुत कम है और इस एज़ में इतनी ज्यादा स्पीड 150 तक बॉल करने वाला जब आगे बढ़ेगा एक्शन में बेतरी लाएगा तो स्पीड भी बेतर होगी और स्वेब अखतर का रिकार्ड कोई और नहीं पाकिस्तान का पाकिस्तानी गेंबास ने उड़ाया गर्दा 150 की स्पीड से चटका डाले पाकिस्तान क्रिकेट में इस दिगज गेंबास के एंट्री से दैशत में क्रिकेट पर्ट बल्ले बाजों हो जाओं साबधान ये बॉलर आग का गोला फेकता है उम्रान से पहले क्या वो तोड़ देगा शोय बखतर का रिकॉर्ड पाकिस्तान क्रिकेट में समय समय पर एक से एक शांदार तेज गेंबास देखने को मिलते हैं इम्रान खान से लेकर वसीम अकरम वकार यूनुस आकिब जावेद और शोय बखतर सभी ने अपनी तेज गती के साथ वर्ल्ड क्रिकेट के दि खुफाई रफतार से सभी को इम्ब्रेस किया बीस साल के खिसान उल्ला ने पिर पी तेज गेंबासी से बल्ले बाजो का बुरा हाल कर दिया है इहसान उल्ला को पाकिस्तानी क्रुकेट का भविश्य बताया जा रहा है अपनी तेज गेनबाजी से धमाल मचाया लेवाजों घुटने देखने पर मजबूर कर दिया पिरस ने 150 किलोमेटर पती घंटे की रफ़तार से गेनबाजी कर महफे लोट ली यही नहीं इहसान उल्ला ने जिस अंदाज में पांक वो भी कमाल कर रहा इस दुरान उनकी गती और लाइनलेंद भी सर्ठीक रही इहसान उल्ला को उनकी गेनबाजी के लिए प्लेयर अफ़ दा मैच के खिताब से नवाजा गया इस गेनबाज ने अब 4 और तहल का मचा दिया है फैंस भी इस पाकिस्तानी गेनबाज की तेज गती वाली गेन को देखकर हरान है सोशल मेडिया पर फैंस अब इनकी तुल्ला उमरान मलीक और शोय बक्तर से कर रहे है पाकिस्तानी क्रिकेट फैंस को लगता है कि उन्हें अगला शोय बक्तर मिल गया है दरसल इस अनुला ने खातक गेनबाजी की जिसकी वज़ा से विरोट पाकिस्तान सुपर लीग के इतिहास में उनका चार उवरों का गेनबाजी स्पेल अभी तक कास सबसे तेज गती के तौर पर रिकार्ट किया गया इस पेल है इस अनुला ने लगभग 145 की ओसत गती के साथ अपने चार उवरों में गेनबाजी की इससे पहले ये रिकॉर्ड पाकिस्तान के ही तेज गिन्माजी आकरमन को देखा जाए तो वर्ल क्रिकेट में आपको सबसे खतरनाग दिखाई देगा पाक टीम के पास जहां शाहीन अफिदी और हारिस रौफ के रूप में दो अनुमवी गिन्माज पहले से मौजूद हैं वही नसीम शा, मुहमद हस्नें और शाहनवाज दाहनी ने भी अपनी गती से सबीक को काफी इंप्रेस किया है इसके रावार टीम के पास जमान खान और सलमान इशाद के रूप में भी दो शांदार तेज गिन्माजो का विकल्प मौजूद है और अब उसमें इर्सान उल्ला का नाम भी शामिल हो गया है इसे में लोग कह रहे हैं कि तेज गिन्माजो के असली फैक्टरी तो पाकस्तान ही है जो शमय समय पर ऐसे ऐसे तेज गिन्माज पैदा करती रहती है जिसके आगे अच्छे बल्ले बाजो की एक नहीं चलती अरकि भारते टीमें भी इंदनों उम्रार मलिक मुहमद सिरा जैसे तेज गिनमाज खेल रहे हैं लेकिन फिर भी तेज गिनमाजी के मामने में आज भी पाकिस्तान टीम का कोई जवाब नहीं इर्सानुला की धमाकेदान एंट्री ने एक बार फिर से इस बात को साबत कर दिया है इसे मुकाबले में जवन अस्केल दिखाया और मैं जीता और यह साथिक किया अपने प्लेयर है जब आपके तीम सबसे आदा प्रॉलम में होती है तो वह सबसे अच्छी इलिंग्स खेलते हैं इतिकार एहमद वो खिरारी है कि हार करें जबरे से जीतपी प्लाने में सच्छा मोते है गाम्याँ होते हैं अइसा केवल 30 प्रस के लिए है लिए हैं, लेकिंग बहुत जादा इंपोर्टेट है, मैच के कॉंटेक्स्ट में से इप्टरी कोंटेक्स्ट में बहदरी इन बैकिंग की एक्षिकार में, और मेरा ये मानना है कि इंको रेगूरर फाजी साजी को मुका मिलना चाहिए, इनके साथ जा एक बार पाकिस्तान ने वाले पहले क्रिकेट बन गए हैं एक बार पाकिस्तान में तरी जीट उसकी पक्ति होगे जिए अवगाजिसान की तीम बहुत अची तीम है लेकिन ये 130-140 बन वाली तीम इसे ज्यादा अपॉनें बना लेता है इसी तीम में जो वन पर दाम रखे जिस इंडिया पाकिस्तान वस्तिया इंग्या इसके खिलाब ते अवगाजिसान के बालिंग तीम है बैचिक में उसके बहुत सारी कम्यां है जो इस बैच में जाहिर होगी इसानुलाने क्या जबर्दस्ति एनवाजी कि है यार उन्होंने विसाना बिदरा तीम गेठी है और जि पाकिस्तान कैसे रहे हैं जिए उन्होंने लास्त मैच आते आते जो है अपना फोटेंशल सामित कर दिया और यह बताया कि इंगोर मौके मिले बावर और इस्वां के साथ मिक्स करते हुए तो यह थी काफी अच्छा परफॉमस कर सकते हैं देखिए पाकिस्तान ने बस इतन अफ़ानिसान के खिलाब में रिस्की फैसला हो सकता था और ऐसा ही हुआ लेकिन आखिर होते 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 सीरीज खतब होते होते उनके यंग्स्तस में अच्छा परफॉमस दिया और फाइनली ब्ला इस से अपने नान किया पहली बार सीरी दिल्की इस पाइसान के लिए सब अपने अपने आप रिस्कादिस करने में तक इन शनार्यों में जरूर दम है